C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का छठा सबक।
सबक छः Bi Amma. सफ़ा नंबर पैंतीस।
हिंदुस्तान की आज़ादी की जिद्दोजहद में मर्दों के साथ औरतों ने भी बराबर का हिस्सा लिया। मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली की वालिदा मोहतरमा Bi Amma का नाम इस सिलसिले में मिसाल के तौर पर लिया जा सकता है। Bi Amma की विलादत अठारह सौ बावन में हुई थी। उनके वालिद का नाम मुजफ्फर अली था। उनका ताल्लुक रईसों और मनसबदारों के ख़ानदान से था। ये ख़ानदान अमरोहा का रहने वाला था। अठारह सौ सत्तावन में इस ख़ानदान ने तय किया कि अगर दिल्ली और मेरठ की तरह अमरोहा में भी आज़ादी की जिद्दोजहद शुरू हुई तो हम अंग्रेज़ हुकूमत के खिलाफ खड़े हो जाएंगे और अपनी हुकूमत कायम कर लेंगे। इस बात से मालूम होता है कि Bi Amma के ख़ानदान में हमेशा से अपने वतन से मोहब्बत पाई जाती थी। Bi Amma ने बचपन ही से मुल्क की तबाही देखी थी और अंग्रेज़ों के मजालिम की दास्तानें भी बुजुर्गों से सुन रखी थीं। इसके नतीजे में अंग्रेज़ हुक्मरानों से उन्हें नफरत हो गई। शौहर के इंतकाल के बाद बच्चों की निगरानी उनके सुपुर्द हुई। मोहम्मद अली दो साल के थे और शौकत अली कुछ बड़े थे। Bi Amma ने इन दोनों भाइयों की तरबियत इस ढंग से की कि आगे चलकर मोहम्मद अली और शौकत अली ने अंग्रेज़ हुकूमत को हिलाकर रख दिया। Bi Amma ने अपने बच्चों की तालीम के लिए अपना जेवर भी रहन रख दिया। वो चाहती थीं कि तालीम हासिल करने के बाद दोनों भाई अंग्रेज़ों की जालिम हुकूमत के खिलाफ जिद्दोजहद करें और उनकी ये मुबारक ख्वाहिश पूरी भी हुई।
सफ़ा नंबर छत्तीस।
मौलाना मोहम्मद अली और मौलाना शौकत अली, जो अली बरादरान के तौर पर जाने जाते हैं, उन्होंने कलम और ज़बान के ज़रिए अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। Bi Amma बराबर अपने बच्चों के साथ रहीं और उनका हौसला बढ़ाती रहीं। जब अली बरादरान जेल में डाल दिए गए और कुछ लोग अंग्रेज़ों से समझौते की बात करने लगे तो Bi Amma ने कहा,
गवर्नमेंट ये जान ले कि अपनी तकलीफों से बचने के लिए अगर वो किसी ऐसी बात का इकरार कर लेंगे जो उनके मजहबी अहकाम या मुल्की फ़ायदों के ज़रा भी खिलाफ हो, तो मुझे यकीन है कि अल्लाह पाक मेरे कल्ब को इतनी मजबूती और इन सूखे झुर्रियाँ पड़े हाथों में इतनी ताकत देगा कि मैं उसी वक्त उन दोनों का गला घोंट दूँगी। सफ़ा नंबर सैंतीस।
Bi Amma के इस बयान से उनकी हौसलामंदी, जुर्रत, मज़हब और वतन से गहरी मोहब्बत साफ ज़ाहिर होती है। मार्च 1924 में Bi Amma की तबीयत खराब हो गई। उन्हें अमरोहे से फौरन रामपुर लाया गया। अली बिरादरान अपनी मां से मिलने के लिए रामपुर आए, लेकिन अंग्रेज हुकूमत ने उन्हें रेलवे स्टेशन पर रोक दिया। जब इसकी खबर Bi Amma को मिली तो वो खुद बीमारी की हालत में स्टेशन आ गईं और इसरार किया।
मैं भी मैं भी तुम लोगों के साथ चलूँगी।
मजबूरन उनको दिल्ली लाया गया। उनकी ख्वाहिश थी कि हिंदुस्तान की आज़ादी और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को वो अपनी आँखों से देख लें। आखिर Bi Amma इसी ख्वाहिश को लिए हुए तेरह नवंबर 1924 को इस दुनिया से रुखसत हो गईं। Bi Amma के पैगाम को किसी शायर ने इस तरह बयान किया है। बोली अम्मा मोहम्मद अली की, जान बेटा खिलाफत पे दे दो।
सफ़ा नंबर अड़तीस। मानी याद कीजिए। जिद्दोजहद,
शदीद और लगातार कोशिश।
विलादत,
पैदाइश।
मनसबदार,
ओहदेदार।
मज़ालिम,
जुल्म की जमा, ज्यादती करना, सताना।
सुपुर्द करना,
हवाले करना।
तरबियत,
परवरिश।
रहन,
गिरवी, किसी चीज़ को दूसरे के पास पैसा लेकर कुछ मुद्दत के लिए रखना।
इकरार,
मानना, तस्लीम करना।
जुर्रत,
हिम्मत।
इत्तेहाद,
एका, मेलजोल।
निगरानी।
देखभाल, हिफाजत।
सोचिए और बताइए। सवाल एक।
Bi Amma का ताल्लुक किस खानदान से था?
सवाल दो।
Bi Amma के खानदान में वतन से मोहब्बत किस बात से ज़ाहिर होती है?
सवाल तीन।
अंग्रेज़ों से समझौते की बात पर Bi Amma ने क्या कहा था?
सवाल चार।
शौहर के इंतकाल के बाद Bi Amma ने अपने बच्चों की परवरिश किस तरह की?
सवाल पाँच।
अली बिरादरान Bi Amma से मिलने रामपुर गए तो अंग्रेज़ों ने उनके साथ क्या सलूक किया?
सवाल छः।
Bi Amma की आखिरी ख्वाहिश क्या थी?
सफ़ा नंबर उनतालीस। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
आज़ादी,
नफ़रत,
इकरार,
रईस,
शुरू,
मुबारक। दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
बुज़ुर्ग,
इसरार,
तरबियत,
रुखसत,
हौसला।
ख्वाहिश। खाली जगह को सही लफ्ज़ से भरिए। एक, मौलाना मोहम्मद अली जौहर की वालिदा खाली जगह के तौर पर जानी जाती थीं।
दो, Bi Amma का ताल्लुक खाली जगह और खाली जगह के ख़ानदान से थे।
तीन, अंग्रेज़ों के खाली जगह की दास्तानें भी खाली जगह से सुन रखी हैं।
चार, अली बिरादरान ने खाली जगह के ज़रिए अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ बुलंद की।
पाँच, अंग्रेज़ हुकूमत ने उन्हें खाली जगह पर रोक दिया।
छह, हिंदुस्तान की आज़ादी और खाली जगह को वो अपनी आँखों से देख लें।
अमली काम।
इस सबक में एक मुरक्कब लफ्ज मनसबदार है, जिसके मानी है ओहदेदार। इस तरह लफ्जों के आगे दार लगाकर पाँच नए अल्फाज बनाइए।
Bi Amma के बारे में चंद जुमले लिखिए। सफ़ा नंबर चालीस। गौर करने की बात।
ये सबक Bi Amma और उनके दो बेटों मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली के ईसार मोहब्बत और कुर्बानी का दर्स देता है।
इस सबक को पढ़कर मालूम होता है कि Bi Amma अपने मुल्क की आज़ादी के लिए कितनी फ़िक्रमंद थीं और बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार रहती थीं।
Bi Amma का बीमारी की हालत में अपने बेटों से मिलने खुद स्टेशन पहुँच जाना उनकी जुर्रतमंदी का पता देता है।
मुसलमानों की तारीख में खिलाफत का मतलब ये है कि सियासत में बादशाहत नहीं होती। यहाँ हुक्मरां को खलीफा कहा जाता है। खलीफा के मानी जानशीन या नाइब के हैं। खलीफा अपना हुक्म नहीं चलाता, वो ज़मीन पर खुदा का नाइब होता है, इसलिए खुदा ही का हुक्म चलाता है। इसी को खिलाफत कहते हैं।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का छठा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक सात आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.